ईमान, उम्मीद, मोहब्बत ये तीनों मिल जाएं तो हो जाती हैं Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain, Roshan Rahain.
उसकी हर राह रोशन है जो रास्ते से खुदावंदी की राह पर चलता है। प्रोग्राम Roshan Rahain के साथ मैं हूँ Meena Pervez. सलाम कबूल कीजिए। और आज हमारे साथ जो दो शख्सियात हैं, इनका ताल्लुक़ कारोबार से है और जिस सनत को मुंतखब किया है वो कपड़े की सनत जो पाकिस्तान की बहुत जगह पर पहचान भी है। आप हैं Nasir White और Sajid White. हम आप दोनों को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं।
Thank you.
Thank you.
शुक्रिया आपने आज वक्त निकाला। नासिर, आपका नाम है Nasir White और ये हैं Sajid White.
हाँ जी,
तो वाइट की निस्बत क्या है?
ये ना हमारे वालिद साहब का नाम वाइट है, क्योंकि जब उनकी बर्थ हुई तो उधर अमेरिका से कोई मिशनरी आए हुए थे, तो उन्होंने उनका नाम जो है वो वाइट रखा, तो इसीलिए हमारे नाम के साथ भी वाइट लगता है। आगे हमने बच्चों के नाम है उनके साथ भी वाइट लिखा हुआ।
साजिद, शुक्रिया कि आप प्रोग्राम में हमारे साथ हैं। तो आप दोनों का ताल्लुक कपड़े की सनत से ही है?
जी, ये हमारा बेसिकली काम है हाउसरी का, तो उसी से रिलेटेड है हम। ये भाई वहाँ से मुझे यानी कि डेनमार्क से भिजवाते हैं ऑर्डर वगैरह, और मैं यहाँ पे उसको मेक करके बाहर फैक्ट्रियों से बनवा के उनको एक्सपोर्ट कर देता हूँ। मैं
साजिद को आपने ऐसा मददगार यहाँ पर रखा है और आप डेनमार्क में होते हैं?
हाँ जी, डेनमार्क में होता हूँ, साथ इसको टोटल फीडबैक जो मेरी तरफ से आता है, क्योंकि मुझे थर्टी टू ईयर हो गए हैं इस काम में ना, तो फिर कस्टमर के साथ मेरी जो कम्युनिकेशन चल रही होती है वो मैं उसके साथ भी करता हूँ, इसके साथ भी करता हूँ, उसको जहाँ वो प्रॉब्लम्स आती है I will handle him. तो
सपोर्ट करते हैं मेरी वहाँ पे बैठ के भी।
तो जो ज़्यादातर सामान है वो यहीं से?
हंड्रेड एंड टेन परसेंट यहीं से जाता है सारा कुछ।
आपको जॉर्डन में कितना अरसा और किस तरह से जाने का इत्तेफाक हुआ?
जॉर्डन में तो टू थाउजेंड में गया था। I was machine operator in Pakistan. तो लकीली ये गॉड्स प्लान थे कि मुझे मौका मिला। किसी ने कहा जी जॉर्डन जाना, मैंने कहा जी जाना है। तो खुदा का शुक्र है कि बग़ैर पैसे दिए, कुछ नहीं दिया, मैं जॉर्डन चला गया। जॉर्डन जाके दो साल आठ महीने मैं एज ए मशीन ऑपरेटर काम किया। फिर वो एक दिन जहाँ मशीन ऑपरेटर काम करता था, हमारी एक सिस्टर थी, वो मशीन ख़राब हो गई, तो मैंने उनको कहा can I help you, तो she was shocked because she is our technical advisor and she said I am machine operator, how he can help me.
सो, मैंने कहा नहीं आप क्रिश्चियन हैं तो मैं आपको परेशान नहीं देख सकता, मैं आपकी हेल्प करना चाहता हूँ। तो मैंने जब उनकी हेल्प की तो मुझे अपने ऑफिस में ले गई। तो वो ऑफिस में लेके जाके उन्होंने 45 मिनट अराउंड एंड घंटा रो रो के दुआ की कि खुदाया इसके लिए राहें खोल, खुदाया इसके लिए राहें खोल। वो मेरी ज़िंदगी का जो था टर्निंग पॉइंट था। After two month I become a general manager at another factory which is impossible, is miracle for my life.
और ये उसी वक्त हुआ जब आप बाहर गए हैं और एक मसीही खातून के ज़रिए से आपने अपनी ज़िंदगी में इस तजर्बे को, इस मुआवजे को रिसीव किया।
हाँ जी, बाहर गए। हाँ जी, हाँ जी,
तो इससे हम ये मुराद ले सकते हैं कि आपने अब जो कारोबार कर रहे हैं इसका आगाज़ फिर बाहर जाकर किया।
हाँ जी, बाहर जाके किया। लेकिन उसके बाद फिर जैसे पाकिस्तान से फैब्रिक उस वक्त से लेना शुरू हो गया, पाकिस्तान से कपड़ा लेके जाते थे, उधर उसकी स्टिचिंग होती थी, स्टिचिंग होके तो वो यूएसए जाता था।
फिर Sajid White, हम ये कह सकते हैं कि काम करना जो था वो एक शौक़ नहीं है बल्कि मेहनत के ज़रिए आपने ये सब कुछ हासिल किया।
मेहनत के ज़रिए। जी बिल्कुल। आ, आ, मैं बेसिकली मशीन ऑपरेटर था। उससे पहले मैं जब मैंने आगाज़ किया ये काम का तो मैं थाउजेंड टू हंड्रेड यानी बारह सौ रुपया मेरी तनख्वाह थी। तो ये भाई भी हैं मेरे, इस काम के उस्ताद भी हैं, इन्होंने फिर मुझे वहाँ से तनख्वाह से उठा के मुझे वो काम सिखाया, जिसके ज़रिए मैं बढ़ता बढ़ता भी मैं एज ए जनरल मैनेजर एक फैक्ट्री में काम कर रहा था। जब जब भी मैंने जो छोड़ा है तो ये खुदा की ब्लेसिंग है कि आज हम अपनी कंपनी रजिस्टर करवा के आए हैं।
आपकी कंपनी का नाम क्या है?
नीडल स्टिच।
नीडल स्टिच।
जी।
तो इसके तहत आप टेलरिंग कर रहे हैं, वो भी साथ साथ है?
सारा कुछ उसी में स्टिचिंग भी आएगा, लेकिन अभी वो करवा के हम खुद की एक्सपोर्ट करेंगे।
क्या समझते हैं कि ये कारोबार बहुत मुनाफा बख्श है?
इसमें असल में जो मेन प्लान है भाई का वो ये है कि चलो जितने भी आएंगे लोग वो क्रिश्चियन कम्युनिटी के होंगे तो उनके लिए एक रोज़गार खुलेगा। अभी स्टार्ट में तो इतने नहीं है, लेकिन खुदावंद की ब्लेसिंग से ये बहुत जल्द हम अपने लगाएंगे, मशीनें वगैरह भी लगाएंगे।
नासिर, लिबास इंसान की ज़रूरत है, तो लिबास में जब डिज़ाइनिंग होती है ये फैशन बन जाता है। तो कितने तजर्बात किए आपने इसमें?
तो ये मैंने तो बहुत किए हैं जी। हमारे पास मोस्टली जो होता है वो कस्टमर की इंस्ट्रक्शन होती हैं, लेकिन सम टाइम कस्टमर को गाइड करके चेंज किया जाता है कि यार यहाँ ये लगा लो तो उसकी लुक जो है वो ज़्यादा अच्छी आएगी। तो उसको गाइड करते हुए कस्टमर भी मान जाता है हाँ यार ये ठीक है। बेसिकली हम ज़्यादा काम करते हैं बड़े बड़े स्टोरों के साथ, तो फिर वो उनके टेक्निकल एडवाइज़र होते हैं। मैं जब उधर होता हूँ उनके साथ बैठ के हम प्लान कर लेते हैं कि इसको यहाँ लगाएं यहाँ लगाएं तो ठीक हो जाएगा। फिर उसकी सैम्पलिंग होती है, सैम्पलिंग होकर जब उनके पास जाते हैं फिर वो व्यूज़ देते हैं, फिर हम इसको प्रोडक्शन में लेके जाते हैं।
तो क्या समझते हैं कि अभी तक ज़्यादा तारीफ़ हो रही है?
नहीं, शुक्र है खुदावंद का, ये खुदावंद के नाम को जलाल है।
बिल्कुल,
तो खुदावंद के नाम को जलाल है कि अब तक खुदा ने बहुत ब्लेस किया है।
ईमानदारी इस शोबे में बहुत ज़रूरी है,
ईमानदारी इस शोबे में नहीं, हर शोबे में ज़रूरी है। अगर आप ईमानदार हैं, अपने आप फर्स्ट है ईमानदारी एक कमिटमेंट। आप किसी से भी जो कमिटमेंट करते हैं वो ईमानदारी का फर्स्ट हिस्सा है कमिटमेंट। अगर आप कमिटमेंट पूरी करते हैं तो लोग आपको ऑन करते हैं। तो यही सबसे बड़ी ईमानदारी, उसमें सब कुछ आ जाता है। आपने अच्छा मटेरियल देना है, कमिटमेंट पूरी करनी है, जो जो क्वालिटी की की है उसको दो, जो डिलीवरी कमिटमेंट की है वो दो। क्योंकि हमारा एक्सपोर्ट में ये होता है कि आगे कस्टमर ने भी अपना सेल किया होता है। अगर कस्टमर को हम ऑन टाइम डिलीवरी नहीं देंगे, आगे उसका कस्टमर वो ख़राब होगा। इसीलिए वो ईमानदारी की फ़र्स्ट जो है वो कमिटमेंट है, वो आपने अपने आप से भी करनी है, अपने लोगों से भी करनी है, आगे भी करनी है।
अपने काम से, अपने खुदा से भी। साजिद, ऐसा होता है कभी कभी वर्क प्रेशर बहुत ज़्यादा हो, मुझे इतना ऑर्डर चाहिए जल्दी से भेजो, तो आप दोनों के दरमियान कुछ कभी कोई ऐसा वाक़या हुआ है कि कुछ नाइत्तफाकी होने लगे कि नहीं अभी नहीं करना भाई, भाई की वजह से आप सोचें कि मैं,
नहीं नहीं, वो बड़े भाई हैं असल में, मैं भी स्टूडेंट हूँ, उनके तजर्बे के हिसाब से मैं भी स्टूडेंट हूँ। तो बाज़ औक़ात मुझे किसी बात की नहीं समझ आती, वो हो जाते हैं गर्म, लेकिन वो फ़र्ज़ी है काम की हद तक सिर्फ। जब मुझे समझ आती है तो मैं मान जाता हूँ कि हाँ जी ये बात बिल्कुल है, अब जैसे कह रहे हैं वैसे ही है।
कभी ऐसा हुआ कि प्रेशर में आके समझौता कर लिया कि चलें इस तरह का काम भी जाने देते हैं?
नहीं नहीं, क्वालिटी पे कंप्रोमाइज़ नहीं है।
नहीं, वो नहीं कभी।
वो फ़र्स्ट उनकी तरबियत ये है कि क्वालिटी पे कंप्रोमाइज़ नहीं, किसी किस्म की कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है।
अब तक कितने लोग आपके साथ काम कर रहे हैं?
चंद दिन पहले तक तो सेवेंटी लोग थे, लेकिन अभी जो मैं थोड़ी देर पहले भी आपको बताया कि अभी ख़ुद का करने स्टार्ट किया तो उसमें थोड़े लोग हैं, हम बाहर से बनवाएंगे, जिसको हम अपनी लैंग्वेज में सी एम टी बोलते हैं।
सब कॉन्ट्रैक्ट।
सब कॉन्ट्रैक्ट बाहर से बनवाएंगे फैक्ट्रियों से, कपड़ा तैयार करवा के, एसेसरी तैयार करवा के वहाँ पे देंगे मटेरियल सारा, तो वो हमें तैयार करके देंगे, फिर हम उसको एक्सपोर्ट करेंगे।
इस काम के लिए तालीमी हद क्या होनी चाहिए जहां कोई आसानी से आपकी बात समझ सके?
मैंने जो अपने एक्सपीरियंस में गेन किया कि तलीमी हद से ज़्यादा बंदा टेक्निकल हो वो काम को ज़्यादा समझता है। अब मैं जॉर्डन था, मेरे साथ लड़के एम बी ए वाले भी थे, लेकिन वो बाज़ दफ़ा नहीं समझ आती थी, मार खा जाते। जैसे मैं बचपन से इसी काम में हूँ, कटिंग से लेके मशीन ऑपरेटरी सारे काम हाथों से खुद किए हुए हैं। उसमें क्या होता है, जब प्रॉब्लम आती है, मैनेजमेंट का काम ये, अगर आप पढ़ाई है, अगर आप सॉल्व नहीं कर सकते, टेक्निकल इश्यूज आते हैं, गारमेंट्स है, कोई भी काम है, मैनेजर है, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो then you can solve it.
इसका मतलब है आपके बारे में तो ये कहा जा सकता है नासिर कि आपको बचपन ही से शौक़ था कि आप इसी शोबे में आएँ।
हाँ जी, मुझे बचपन से, हाँ जी, बचपन से शौक़ था और खुदा ने बहुत ब्लेस किया।
अभी भी जब मैं कस्टमर के साथ बैठता हूँ तो खुदावंद का शुक्र है, जब मैं उनको गाइड करता हूँ वो सुनते हैं कि हाँ ये सही कह रहा है, तो वो वैसे ही करते हैं जैसे कहता हूँ।
तजर्बा बहुत फ़र्क डालता है और तजर्बात करते रहना चाहिए।
हाँ जी, हाँ जी, तजर्बात करते रहना चाहिए, इससे आपका नॉलेज भी बढ़ता है, एक्सपीरियंस भी होता है, सीखने को भी मिलता है।
नासिर भाई ने तो बताया कि एक दुआ हुई और इनकी ज़िंदगी में तब्दीली आई, तरक्की हुई। साजिद, आपके लिए कैसे है?
मेरी ज़िंदगी में जो तब्दीली है वो मैं तो बेशक खुदा की तरफ से सारा कुछ होता है, लेकिन मैं आज यहाँ हूँ तो अपने भाई की वजह से हूँ। मैं तो यही कहूँगा, अगर मैं जॉर्डन गया हूँ, देखें आप आज के हाल दौर में देखें तो लोगों का रुझान है, लोग पैसे लगा के जॉर्डन जा रहे हैं बत्तीसवां प्लेस देखने के लिए, जो वहाँ पे जो जितने मसीह मकामात हैं।
बिल्कुल एक तारीख़ी जगह है, तारीख़ी माँ।
हाँ जी तरीके, लेकिन ये मेरे खुदावंद का शुक्र है कि मैं 2004-5 में ये सारी चीज़ें देखी हुई हैं और डेली देखी हैं, ये हर फ्राइडे को देखी हैं, लेकिन नए मुकाम पे जा रहे क्योंकि वहाँ पे बाइक की फैक्ट्री थी, तो हम उस वक्त की ये सारी चीज़ें देखी हुई हैं। खुदा ये गॉड गिफ्ट चीज़ें हैं और ये खुदा की तरफ से बहुत बड़ी ब्लेसिंग है जो उस वक्त मिली है। और मैं यही कहूँगा कि खुदा के बाद मेरे भाई ने मेरे लिए किया सारा कुछ।
चलें, खुदा उनका शुक्र करते हैं कि उसने आपकी ज़िंदगी में बल्कि घराने की ज़िंदगी में एक बरकत बख्शी। और जॉर्डन भी आप गए, डेनमार्क भी आप गए। नासिर, और कौन कौन से मुल्कों में जाकर काम करने का मौका मिला?
बांग्लादेश में काम किया है, इजिप्ट में किया है, जॉर्डन में किया है, दुबई में किया है, श्रीलंका में किया है, और अब काम के सिलसिले में तकरीबन ऑल ओवर द वर्ल्ड घूमता ही रहता हूँ।
कुछ फ़र्क है काम का, कम्युनिकेट करने में भी और फिर मटेरियल में भी और जैसे भी?
एक्चुअली मुझे इसलिए फ़र्क नहीं पड़ता, मुझे पता होता है कि ये चीज़ पाकिस्तान से नहीं मिलनी, वो मैं जॉर्डन सोर्स कर लेता हूँ। जो चीज़ यहाँ नहीं बनती, मुझे पता है कि अब डेनिम है, इसकी क्वालिटी हम इधर से डिफ़िकल्ट होता है, इसकी वॉशिंग्स होती हैं, बहुत बड़े मसले मसाइल होते हैं, ये भी हम कोशिश करते हैं कि जॉर्डन से बनवा लें या तुर्की से बनवा लें।
इसीलिए तो अब दुनिया एक आलमगीर गांव है,
हाँ जी,
हाँ जी, बिल्कुल ऐसा ही।
जो कुछ यहाँ नहीं है कहीं और से आप ले सकते हैं। और सब जब मिलकर काम करते हैं, मेहनत करते हैं, तो एक अच्छी प्रोडक्ट सामने आती है। तो नासिर, आप नौजवानों के लिए काम करते हैं तो क्या चीज़ आप प्रोडक्ट दे रहे हैं? जैकेट्स हैं, शर्ट्स हैं, क्या चीज़ है?
उनमें हुडीज़ दे रहे हैं, प्लस मोस्टली जो होता है वो बायर की रिक्वायरमेंट पे होता है। बायर हमें स्पेसिफिकेशन देता है कि ये चीज़ तैयार कर दो। उसमें यंग ये जो बाइकर होते हैं इनका है, हुडीज़ हैं, ट्राउज़र हैं, लेडीज़ फैशन वेयर।
साजिद, कभी भाई ने कहा कि पाकिस्तानी कपड़े भेजो?
वहाँ पे नहीं है, लेकिन पाकिस्तान में आके यूज़ करते हैं, लेकिन वहाँ पे नहीं, क्योंकि वहाँ पे तो ऑलरेडी ट्वेल्व मंथ ही सर्दी है ना, विंटर है, तो वहाँ पे तो पाकिस्तानी तो हो यूज़ हो ही नहीं सकते सर्दी की वजह से, लेकिन यहाँ पे पाकिस्तान में आके यूज़ करते हैं।
वैसे भी जो नासिर अभी बात कर रहे थे कि ख़ास किस्म की प्रोडक्ट है जिसमें शामिल होकर ये उसी सनत को आगे बढ़ा रहे हैं।
बिल्कुल ऐसा ही है।
ये बहुत बड़ा नेटवर्क है, यानी कि टेक्स्ट हम ऑर्डर लेते हैं, फिर उसका यार्न परचेज होता है, उधर बंदे काम करते हैं, फिर वो डाइंग पे जाता है उधर, फिर इसकी लेबलिंग होती है, स्टिकर्स होते हैं, प्रिंटिंग होती है। एक ऑर्डर अगर पकड़ते हैं तो एक ऑर्डर में कम से कम कितने हैंड जो है ना वो इन्वॉल्व होते हैं। हम अकेले नहीं हैं उसमें। उसमें निटिंग, हमने पहले यार्न परचेज़ करना है, रुई रुई से यार्न बनता है, यार्न से फैब्रिक बनता है, फैब्रिक बन के फिर वो डाइंग पे जाता है, फिर वो कलर होता है, फिर वो आता है, फिर उसकी कटिंग होती है। It's it's लॉन्ग प्रोसेस.
फिर स्टिचिंग आती है,
ये कितना लंबा मरहला है और ख़वातीन बस देखती हैं दुकान पर जाकर, या तो ख़रीद लेती हैं या फिर ना कह के वापस आ जाती हैं।
वापस आ जाती है ऐसे ही।
<laughs> लेकिन ये एक ऐसी सनत है जिसमें बहुत से लोगों को रोज़गार भी मिल रहा है। तो हमारे ख्याल से साजिद और नासिर हाथ बटाना चाहिए, मदद करनी चाहिए।
हाँ जी बिल्कुल।
जो कुछ हम बेहतरीन कर सकते हैं वो बेहतरीन ही खुदावंद के हजूर पेश करें।
मेरी वाइफ भी मेरी बहुत हेल्प करती हैं, वो ज़्यादा कम्युनिकेशन, फाइल वर्क सारा वो मेरी वाइफ करती हैं।
इनके ख़ानदान किस तरह से इनकी मदद कर रहे हैं, बेशक रहनुमाई भी होती है, लेकिन इनके काम को आगे बढ़ाने में कैसे इनका साथ दे रहे हैं जानेंगे एक छोटे से ब्रेक के बाद। और प्रोग्राम है Roshan Rahain.
रोशन ईमान उम्मीद मोहब्बत ये तीनों मिल जाएं तो हो जाती है रोशन राहें, रोशन राहें, रोशन राहें, रोशन राहें, रोशन राहें। रोशन
Welcome back after the break. Program Roshan Rahain है और आज हमारे साथ जो दो शख्सियात हैं इनका ताल्लुक़ कारोबार से है। कपड़े की सनत में बहुत तरक्की की, न सिर्फ मुल्क पाकिस्तान में बल्कि बैरून मुल्क जाकर भी खुदा ने इनकी राहों को हमवार किया और रोशन किया। इसके लिए खुदावंदी का शुक्र हो। Nasir White हैं हमारे साथ और Sajid White. नासिर, आपने बहुत से लोगों के साथ काम किया है तो यकीनन बहुत से इम्तिहानात भी होते होंगे और उसके बाद कामयाबी, तो कुछ एडवाइज़र बनकर भी आपने खिदमत की?
मैं 2004 से लेके एक यूएसए का ब्रांड है चैम्पियन, सो उनका मैं जो था वो टेक्निकल एडवाइज़र था एशिया का और अफ्रीकन जोन का ना। उसमें इजिप्ट भी आता था, जॉर्डन वगैरह भी आते थे। उसमें ये होता है जो हमारी बल्क्स प्रोडक्शन होती थी, जब क्वालिटी डिपार्टमेंट और दूसरे जब कहीं भी लाइन शुरू होती है, प्रोडक्शन शुरू होती है, जिस ऑपरेशन में वो क्रिटिकल सिचुएशन होती थी वहाँ खुदा ने ब्लेस किया था, वहाँ वो मुझे भेजते थे। वो बांग्लादेश हो, श्रीलंका हो, दुबई हो, जॉर्डन हो, इजिप्ट हो या कीनिया हो, वो जहाँ भी हो वो प्रॉब्लम आती थी मुझे चैम्पियन की तरफ से जाना पड़ता था उसको सॉल्व करने।
तो ये ज़्यादातर जो ख़ाम माल है उसके बारे में होती थी?
नहीं, ये काम जब स्टिचिंग शुरू होती है ना, जब एक जैकेट स्टिच हो रही है तो उसमें वो बाहर के मुल्कों में या इधर पाकिस्तान में भी अब जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है उसमें कहते हैं टाइम स्टडी। टाइम स्टडी के लिहाज से ये कि अगर थर्टी फाइव बंदे काम कर रहे हैं तो शाम को इतना पीस जो है या इतनी गारमेंट्स तैयार होने चाहिए। फिर उसके लिए सारी होती है कि किस ऑपरेशन में जो है वो ज़्यादा प्रॉब्लम आ रही है, फिर वो टेक्निकल एडवाइज़र ने वो उस मसले को हल करना होगा ताकि प्रोडक्शन जो है इम्प्रूव हो सके।
बहुत से मर्द हजरात आपके साथ इसमें काम करते हैं, तो क्या ख़वातीन भी होती हैं?
लेडीज़ भी, हाँ ख़वातीन भी होती हैं।
अच्छा, और वो उसी तरह से काम करती हैं जिस तरह से मर्द काम कर रहे हैं? क्योंकि यहाँ पर एक ख़याल तो ये ना कि जब दो ख़वातीन इकट्ठी हों तो बातें ज़्यादा करती, काम कम होता है।
<laughs> नहीं, होता ये कि जब टारगेट्स होता है ना, फिर हर किसी को आवरली टारगेट्स बोर्ड पे लिखा होता है कि ये आवरली इतने पीस चाहिए, तो फिर हर किसी को ये होता है कि मुझे टारगेट्स चाहिए। और आज मैं आपको एक बात बताता हूँ, पता नहीं बहुत सारे लोगों को ये बात पता हो कि ना हो, लेडीज़ जो हैं वो गारमेंट स्टिच करने के हवाले से उनकी फ़ाइन क्वालिटी सबसे ज़्यादा होती है। क्यों?
अच्छा,
हाँ, उसकी रीज़न ये होती है कि लड़कियों के, औरतों की जो फिंगर्स होती हैं ना, वो बारीक होती हैं, माहराना हाथ लगाते हैं, वो उनको फोल्डिंग करने में, उनको पीस को मोड़ने में, वो जैसा भी है वो मोड़ लेती हैं।
माहिराना हाथ लगाती हैं।
अब कीनिया मैं गया एक दफ़ा तो उधर बहुत मुश्किल का सामना करना पड़ा, क्योंकि उधर औरतों के भी हाथ और बंदों के भी फिंगर्स जो होती हैं वो काफ़ी मोटी मोटी थी। तो उधर जो है अभी तक ये सिलसिला चल रहा है कि क्वालिटी गारमेंट प्रोड्यूस नहीं कर पा रहे, और उसकी रीज़न यही है क्योंकि जब कोई भी चीज़ आप गारमेंट्स के हवाले से देखते हैं, वो गारमेंट्स काट के फिर उसको ऐसे करना है वैसे करना है, उसमें फिंगर्स का बड़ा कमाल है। और औरतें जो हैं वो हमारी पाकिस्तान की हों, बांग्लादेश की हों, श्रीलंका की हों, फ़िलिपाइन की हों, वो इसीलिए माहिर हैं क्योंकि वो क्वालिटी गारमेंट प्रोड्यूस करते हैं। इधर पाकिस्तान में जो लड़के काम करते हैं वो भी वही क्वालिटी देते हैं जिनकी फिंगर्स बारीक हैं।
छोटे छोटे काम हैं लेकिन महारत के आप देख लीजिए कि ज़ाविये क्या क्या हैं और किस तरह उनमें तरक्की की जा सकती है। अगर ख़वातीन समझ रही हैं कि बिल्कुल फ़ारिग घर में बैठी हैं, रुजू करें किसी ऐसी टेक्निकल डिपार्टमेंट से या ख़वातीन से, हज़रात से, शोबाजात से, और ज़रूर इन मैदानों में आगे आएँ ताकि अच्छा काम हो और बेहतरीन काम दुनिया को दिखाया जा सके। हैंडमेड पर भी कुछ काम करते हैं आप या सब मशीनी काम ही है?
नहीं, मेरा ज़्यादा मशीनी काम है, हैंडमेड, क्योंकि मेरा अपना एक्सपीरियंस नहीं है।
लेकिन बाहर के मुल्कों में ज़्यादा अप्रिशिएट किया जाता है।
बाहर के मुल्कों में बहुत अप्रिशिएट किया जाता है और हैंडमेड चीज़ें जो हैं वो बहुत एक्सपेंसिव हैं। अब हैंडमेड हमारा पाकिस्तान का वर्क बड़ा अच्छा है, लेकिन उसके लिए हमें उधर राहें तलाश करनी चाहिए, उसके लिए कोई पॉसिबिलिटीज़ बनानी चाहिए। ये हमारी गवर्नमेंट्स को चाहिए कि ऐसे मुल्कों में हमारी हैंडमेड चीज़ को या उधर जो फॉरेनर्स हैं उनको कोई फैसिलिटीज़ दें ताकि वो आगे बढ़ के अपना।
बहुत खूब। साजिद, क्या ख्याल है कि बहुत से दोस्त साथी आपके साथ इस काम में मददगार हो सकते हैं?
थे भी, और अभी जो भाई ने कहा कि अभी पहले हमारे साथ थे दोस्त, लेकिन अभी हम ज़्यादा बढ़ाएंगे क्योंकि अभी नए नया काम और अभी जो आए हैं तो आर्डर और ज़्यादा लेके आए हैं, तो ये नेक्स्ट मंथ में काम का लोड होगा तो फिर ज़्यादा लोग होंगे हमारे साथ।
क्या ख्याल है ख़ानदान के अफराद ज़्यादा मदद कर सकते हैं?
नहीं, ख़ानदान के भी ठीक हैं, लेकिन बाहर से भी लोग जो हैं वो बेहतरीन मददगार हैं, साबित हो सकते हैं अगर वो आप अच्छे तरीके से उनको गाइड करें या डेली अपडेट रखें उनसे अपने काम के हवाले से।
ये टीम वर्क है।
टीम वर्क है।
अब हमारे घर की जो फैमिली है, मेरे वालिद साहब जो हैं पैटर्न मास्टर हैं, वो डिज़ाइनर हैं, वो डिज़ाइन डिज़ाइनिंग भी करते हैं। मैं हूँ, मैं ऑलराउंडर हूँ, मैं सारे काम कर लेता हूँ। ये है, इसको भी सिखाया हुआ है। फिर जो एक छोटा है वो जहाँ गारमेंट्स पैक होता है वो फिनिशिंग होती है, वहाँ वो थ्रेडिंग होती, ट्रिमिंग करनी होती है, जो एक्स्ट्रा थ्रेड्स होते हैं। फिर गारमेंट्स की पूरी क्वालिटी टीम होती है जो चेक करती है कि इसमें ऑयल स्टेन ना हो, कोई डस्ट वगैरह ना हो, पीस की प्रेजेंटेशन जो है वो सही है। छोटा भाई उसका इंचार्ज है।
आपकी अहलिया किस तरह मददगार हैं?
मेरी अहलिया जो है वो बायर के साथ कम्युनिकेशन वो भी मुझसे पूछ के करती हैं कि ये मेल आई, इसका कैसे जवाब देना है, या जो फाइल वर्क्स है, अकाउंट्स है, ये सारा, क्योंकि मैं तो डिफरेंट कंट्रीज़ के मोस्टली विज़िट पे होता हूँ, घर में भी थोड़ा टाइम मिलता है, तो हमारी आपस में कम्युनिकेशन होती है। जैसे कि अब मैं इधर बैठा हूँ, पीछे से कोई मेल आई है, मेरे मोबाइल पे भी आ जाती है, वो उनके पास भी चली जाती है, कैसे रिप्लाई करना है, बिल्स, फाइल शाइल, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के डॉक्यूमेंट्स, वो मुआवन खसूसी हैं मेरे।
तो बच्चों को कितना टाइम देते हैं आप?
बच्चों को <laughs> बच्चे खुश हो जाते हैं, बच्चों को टाइम देता हूँ।
इतने मसरूफ़ रहते हैं,
जब जिस कंट्री में जाता हूँ बच्चे कहते हैं पापा ये लेके आना, वो लेके आना, फिर बच्चों के लिए वो ले जाते हैं, बच्चे भी खुश हो जाते हैं, उनकी मामा के लिए भी कुछ ले जाते हैं, वो भी खुश हो जाते हैं।
तोहफ़ा जो है वो काम करता है। आपके सिलसिले में भी ऐसा ही है?
नहीं, मैं तो इधर लोकली होता हूँ, लेकिन ये तो गिफ्ट जो है ये लेडीज़ के लिए या बच्चों के लिए, इससे बढ़ के तो और कुछ नहीं है मेरे ख्याल में।
आपके लिए नासिर कैसा है कि आप बच्चों को टाइम दे रहे हैं, फिर उन्हें चर्च लेकर जाना, संडे स्कूल।
चर्च, हाँ जी बिल्कुल। बच्चे जो है उधर हमारा मोस्टली जो संडे स्कूल है वो फ्राइडे इवनिंग को होता है। वो बच्चे स्कूल से आते हैं, खाना खा के वो दो घंटे का उनका संडे स्कूल होता है, वो उधर जाते हैं। उधर जाके वो खुदावंद का शुक्र है, वो बाइबल सीखते हैं, सिंगिंग सीखते हैं। फिर खुदा ने उनको बहुत ब्लेस किया है, तरबियत ऐसी हो रही है। घर आते हैं फिर वो हमें घर आके भी बताते हैं हम आज वहाँ से ये सीख के आए। हम उनसे पूछते भी हैं कि भी आप वहाँ से क्या सीख के आए, फिर वो बताते हैं आज हमने बाइबल से ये स्टोरी सीखी, आज हमने बाइबल से ये स्टोरी सीखी। फिर वो चारों बहनें मिलके वैसे जैसे उधर राइसल करके आती हैं वो हमें भी बताती हैं, डैनिश में गीत सिखा के। लास्ट ईयर आए थे तो उन्होंने दो चर्चेज में, छोटे छोटे बच्चे हैं अभी, बड़ी बेटी जो मेरी ग्यारह साल की है तो बाकी उससे छोटे ही हैं, तो वो चर्चेज में जाके अपना बताते हैं कि हमने खुदा के कलाम के लिए ये सीखा है और हम पेश करते हैं। तो हमें भी स्टोरियाँ सुनाते हैं। तो वो बच्चे छोटे छोटे हैं तो वो हमें सिखा रहे होते हैं कि जो कमिटमेंट की है ना, अगर कमिटमेंट पूरी नहीं करेंगे तो खुदा नाराज़ होता है।
बिल्कुल। साजिद, आप बताइए कि वालिदैन का कितना किरदार हो सकता है बच्चों को ये सिखाने में कि आपने खुदा के साथ वफ़ादार रहना है?
मेरे ख़्याल में सबसे जो मेन रोल है वो है ही वाल वालिदैन का कि अगर वो अपने बच्चों को बचपन ही से खुदा के खौफ में खुदा के खौफ के बारे में बताएं या दुआ करना सिखाएं, तो मेरे ख़्याल में वो सबसे बेहतरीन दरसगाह जो वो, वो पेरेंट्स का ही है। अभी मेरा बेटा जो वो दस नौ साल का है, तो खुदा उनका शुक्र है कि जब वो दुआ करता है, कोई चीज़ खा नहीं सकते आप, घर में कोई आप फ़िल्म नहीं देख सकते, कोई गाना नहीं सुन सकते, यहाँ तक कि आप सफ़र में हैं तो गाड़ी में भी आप गीत ही सुन सकते हैं, इसके अलावा और कुछ नहीं।
इसमें वो आपकी रहनुमाई करता है या आपकी डांट डपट ज़्यादा मुतासिर कर रही है?
नहीं, ये जो किया है, मैं जो किया ये पहले पाँच छः साल ही हुआ है, उसके बाद उसको कहने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी।
उसमें
शुक्र खुदा का,
एक
पीएमआई का बड़ा रोल है।
प्रेज़ the Lord.
और पीएमआई का भी बहुत ज़्यादा रोल है क्योंकि वो इधर से स्टडी कर रहा है।
बहुत खूब।
हाँ जी, मेरे चारों बच्चे जो है वो पीएमआई में स्टडी कर रहे हैं।
संडे स्कूल करते हैं। खुदावंद का शुक्र हो कि पीएमआई टेलीविज़न और पीएमआई वर्शिप सेंटर अपनी खिदमत को पूरा कर रहा है और बहुत सी ज़िंदगियाँ काम कर रही हैं, खुदावंद के हजूर झुक रही हैं और दुआ कर रही हैं। तो आप किस तरह से पीएमआई के साथ राब्ते में ज़्यादा बढ़े?
पीएमए के साथ मैं काफ़ी देर से पास्टर खालिद साहब को जानते हैं, उनकी मिसेस हमारे उधर हमारी फुफ्फो भी हैं, तो बचपन से इनको जानते हैं। तो प्रेज़ द लॉर्ड के खुदा ने पास्टर साहब को भी बहुत ब्लेस किया है। तो अभी भी कीप इन टच रहते हैं। उधर हम बाहर होते हैं, उधर भी टीवी देखते हैं पीएमआई, तो पता चलता है पीएमआई कौन से प्रोग्राम हो रहे हैं। फिर फेसबुक पे पहले होता था, वो भी वॉच करते थे, जो इवेंट सांगला हिल और कहीं भी होते थे वो फेसबुक पे आ रहे होते थे, तो फिर हमें वो देख के सारा देखता कि खुदा ने बड़ी ब्लेस किया पीएमआई को।
चलें, पीएमआई टेलीविज़न के ज़रिए आप अपने उन दोस्तों से भी बात करेंगे जो दूर देश में हैं या जहाँ पर भी रहते हैं, लेकिन उससे पहले कुछ और बातें और ज़िंदगी के तजर्बात, कोई ख़ास तजर्बा जिसने आपकी ज़िंदगी में तब्दीली का सबब बना है या दूसरों के लिए रहनुमाई हो सकता है?
तजर्बा बस यही है कि बंदे को मेहनत करनी चाहिए। मैं जब उधर मशीन ऑपरेटर गया था, हम पाकिस्तान से थर्टी सिक्स बॉयज़ उधर गए थे, तो खुदा ने मुझे वो एक शौर दिया था कि मैं अपने काम में भी सिंसियर था, क्योंकि बाइबल मुक़द्दस में भी लिखा है कि तू जो भी काम करता है ये ना जान के बंदे को देखना बल्कि तेरा खुदा देख रहा है।
जो कुछ करो जी से करो, ये जानकर खुदावंद के लिए करते हो।
जो कुछ करो जी से करो कि खुदा देख रहा है।
बिल्कुल
तो वो मेरी जब हमारी मशीन्स प्लान होता था तो जिस लाइन में मैं बैठता था उस लाइन में मेरी एक मशीन लगती थी, तो दूसरों की जो थी वो तीन मशीनें लगती थी। तो मुझे कहते थे तू अकेला क्यों काम करता है, तो मतलब तुझे सैलरी एक बंदे की मिलती है ना। तो मैंने कहा नहीं, मैं इनको दिखाने के लिए नहीं, मैं खुदा को दिखाने के लिए करता हूँ, तो खुदा मुझे इसका सिला देगा। अब वो जो मेरे साथ वाले हैं वो मशीन ऑपरेटर ही हैं। खुदा ने मुझे वहाँ जनरल मैनेजर भी बनाया, अपनी फैक्ट्री भी मैंने लगाई। अब बच्चे हैं, फैमिली सारी डेनमार्क में, खुदा का शुक्र है कि ऐसी कंट्रीज़ में अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं, काम भी कर रहे हैं। तो ये सारा आप अपने काम से जब आप सिंसियर होते हो, कोई भी काम करते हो, ये जानकर ना करो कि मैंने अपने मैनेजर को दिखाना है, या जब आप खड़े हो कोई आ गया तो फिर आप का, काम करना शुरू हो गए। ये जानकर करो कि मैं अपने खुदा के लिए कर रहा हूँ और खुदा मुझे देख रहा है। अगर इंसान आपको सिला नहीं भी देता, खुदा आपको उसका सिला करेगा। अपनी मेहनत में कभी आप बेईमानी ना करें।
बिल्कुल, खुदा की हजूरी का जो गहरा एहसास है वो ज़िंदगियों में होना चाहिए, तभी काम अच्छे तरीके से होगा, नीयत से होगा। साजिद, आपने कभी सोचा है कि इस काम के अलावा कोई और काम करता?
नहीं, वो असल में सोचता इंसान होने के नाते बंदा सोचता जब मुश्किल होती है, क्योंकि हमारे काम में जब सीमेंट का डेट करीब होती है तो दो दिन भी आपको काम करना पड़ता है, तीन दिन भी करना पड़ता है। उस वक्त इंसान होने के नाते तंग आके बंदा किसी वक्त सोच लेता है। लेकिन ये है कि जैसे भाई ने बताया कि ये हमारा ख़ानदानी काम है। हमें यानी कि घर में से पहले वालिद साहब थे, फिर भाई थे, अभी मैं हूँ, उससे छोटा है, उससे जो छोटा उसने भी यही काम सीखा हुआ है, यानी कि सारे काम यही करते हैं। तो इससे आसान हमारे लिए काम और कोई नहीं है। लेकिन जब कभी वो अड़तालीस घंटे या साठ घंटे वो सोते नहीं है ना आखिरी दिनों में, तो फिर एक दो हो जाता है थोड़ी देर के लिए कि यार ये क्या, लेकिन मेरे ख्याल में इससे बेहतर और कोई नहीं है हमारे लिए।
मसीही नौजवानों को कहेंगे कि ज़रूर कारोबार में आए?
जी बिल्कुल, बहुत अभी तो अगर देखे देखा जाए तो बहुत कम लोग हैं मसीही जो साफ़ सुथरा काम या अपना काम करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन मैं ये एडवाइस करूँगा कि बिज़नेस खुद का होना चाहिए, चाहे छोटा हो, नौकरी नहीं, सैलरी नहीं, बिज़नेस होना चाहिए। बिज़नेस में एक दिन आप आगे आ सकते हैं, सैलरी में नहीं आ सकते।
लेकिन उसके लिए ये है कि आप बिज़नेस करने से पहले आपको उस बिज़नेस की हो नो होनी चाहिए। विद आउट हो नो जब आप एंटर होते हैं तो फिर वो लॉसेस का सामना करना पड़ता है। बिज़नेस मैं बड़ा इम्प्रेस हूँ मेमन मेमन कौम से कि बच्चे को सिखाने के बिज़नेस हैंड ओवर करने से पहले उसको सिखाते हैं। जब वो सिखाते हैं तो वो दस मशीनों से सौ मशीन ले जाता है। अगर वो उसको पहले सिखाएंगे नहीं, वो दस मशीनें भी ख़त्म हो जाएंगी। कोई भी काम करने से पहले आपको उसकी हो नो, उसकी डीपली, उसके प्रॉफिट लॉसेस जो उसका इल्म होना चाहिए।
मेहनत जो करता है उसे बरकत मिलती है, मेहनती का हाथ बरकत पाता है। हम शुक्रगुजार हैं दोनों मेहमानों के, Nasir White और Sajid White. शुक्रिया आपका भी कि आपने देखा प्रोग्राम Roshan Rahain। अपनी मेज़बान Meena Pervez और दोनों मेहमानों को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।